जय हिंद दोस्तों। तो फिलहाल Crypto मार्केट बोरिंग सा लग रहा है, मतलब यहाँ पर उतने बड़े कोई मोमेंट नहीं आ रहा है। अभी यहाँ पर हम बिटकॉइन के बारे में बात करें तो बिटकॉइन का फिलहाल प्राइस चल रहा है 16,515 डॉलर। पूरे दिन की यहाँ पर बात करें तो 200 से 300 डॉलर का फर्क आ रहा है, 200-300 डॉलर ऊपर नीचे यहाँ पर हो रहा है। तो यहाँ पर ट्रेडिंग करना फिलहाल बेकार है, यहाँ पर 3-4 दिन वेट कर लेना चाहिए। ये मंथली कैंडल क्लोजिंग होगा और ये सैटरडे संडे चला जाएगा, उसके बाद इसके अंदर वॉल्यूम आएगा और हमें ट्रेंड का पता भी चलेगा कि किस हिसाब से हमें ट्रेड करना चाहिए। ये 200-300 डॉलर के जो डिफरेंट आ रहे हैं उसके अंदर हम ट्रेड करेंगे तो पूरा पूरा बोरिंग रहेगा और ऊपर से लॉस होगा, क्योंकि आप देखते देखते थक जाओगे और पक जाओगे कि अब मैं ट्रेड चलने दूँ या क्लोज करूँ, क्योंकि उसमें तो कुछ प्रॉफिट ही नहीं दिखेगा ना लॉस दिखेगा। तो फिलहाल थोड़ा वेट करें। फिलहाल बिटकॉइन अगर ये मंथली कैंडल क्लोजिंग, जैसे हमने सेम बात की, 18,200 डॉलर के आसपास क्लोजिंग करता है, अभी यहाँ पर 16,500 डॉलर पे चल रहा है, 1500 डॉलर का और यहाँ पर जंप आता है तो हमारे लिए बेटर है। नेक्स्ट महीना फुल्ली ग्रीन जाने की पूरी पूरी यहाँ पर संभावना है। फिलहाल चल रहा है 1212 डॉलर, इसमें भी उतना बड़ा कोई मोमेंट नहीं है। फिलहाल बिटकॉइन के अंदर जब मोमेंट आएगा उसके बाद जो वॉल्यूम है वो इथेरियम के अंदर आएगा। किंग अभी जो है मार्केट का वो बिटकॉइन है, वो हिल नहीं रहा है और मार्केट के अंदर उतना नया वॉल्यूम नहीं आ रहा है। बाकी काफ़ी प्रोजेक्ट ऐसे है कि उसने अच्छा खासा रिकवरी दिखाया है, लाइक यहाँ पर लाइट कॉइन है, आर ई एन कॉइन है, काफ़ी प्रोजेक्ट है कि उसने अच्छा खासा एक रिकवरी दिखाया है। तो फिलहाल देखो 3-4 दिन यहाँ पर हमें वेट करना है। फिलहाल इसमें ट्रेडिंग करने से कोई फ़ायदा नहीं है, मार्केट पूरा बोरिंग सा चल रहा है। तो यहाँ पर हमें महीने का कैंडल क्लोजिंग होगा, फिर एक आइडिया आएगा कि मार्केट का नेक्स्ट मोमेंट क्या हो सकता है। शायद 18,000 डॉलर आ जाए तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेटर है, तो ऊपर के मोमेंट दिखाएगा। तो अभी जो जोन चल रहा है 16,500 वाला जोन चल रहा है, यही जोन के अंदर कहीं कैंडल क्लोजिंग हो जाता है तब तो फिर नीचे के एरिया की पॉसिबिलिटी हो जाती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल करना। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।